राधे राधे दोस्तों, वास टिप्स फॉर होम चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, अगर पति पत्नी में कलेश रहता है, पति जो है पत्नी का कहना नहीं मानता, परिस्थिति के चक्कर में है या गलत रास्ते पर चल पड़ा है, शराब ज़्यादा पीता है, तो पत्नी को चाहिए कि पति को सही रास्ते पर लाने के लिए मासिक शिवरात्रि पर, जो हर महीने कृष्ण पक्ष में चतुर्दशी तिथि पड़ती है, अमावस्या से पहले पड़ती है, उस दिन जो है इस उपाय को करें तो निश्चित रूप से पति जो है मान सम्मान देगा और पति का वशीकरण होगा, पति पत्नी में प्रेम बढ़ेगा। आपको इस उपाय को जरूर करना है। आपको करना यह है कि पत्नी को चाहिए सात धतूरे के फल ले। धतूरे का फल आपको दिखाई दे रहा है वीडियो में, सात धतूरे के फल लें। इनमें से एक धतूरे पर अपने पति का नाम लेकर के कि मेरा पति मुझसे प्रेम करे, मेरे बस में हो, ये कहते हुए आपको सात बार मोली लपेट देनी है, जिसे कलावा कहते हैं, और छह धतूरों पर आपको हल्दी लगा देनी है। सातों धतूरे के फलों को ले जाकर के आपको चंद्रशेखर महादेव का ध्यान करते हुए शिवलिंग की पूजा करने के बाद में जल चढ़ाने के बाद शिवलिंग पर अर्पित कर देना है और अपने पति वशीकरण के लिए, पति पत्नी में गृहस्थ सुख के लिए प्रार्थना करनी है। केवल इस उपाय को करना है। इस उपाय को करने से भगवान शिव जी की कृपा से निश्चित रूप से आपका पति आपसे प्रेम करेगा और पति का अचूक आकर्षण होगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को राधे राधे।